3, 2, 1 3, 2, 1 4, 1, 2, 1 5, 1, 2, 1, 2, 1 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1 इन काफी मुश्किल से उन सब से बचते हुए विक्टर इगोर को अपने घर पर सही तरीके से वापिस ले आता है। पर पहुँचते ही सब से पहले विक्टर कुछ इंजेक्शन्स और दवाईयों की मदद से उसकी कमर के अंदर मुझूद पी यानि के कुछ गंदा मेटीरियल निकाल लेता है ताके उसका बॉड़ी पॉस्चिल्स ठीक हो सके और यहां पर इगोर ठीक भी हो जाता है और वो प एक्सपेरिमेंट जिसका नाम है रिवर्सल ओफ डेप्ट उस पर काम कर रहा हूँ यानि मैं मरे हुए इनसान को किसी जानवर को दुबारा से जिन्दा कर सकता हूँ लेकिन इसके लिए मुझे बहुत काम करना है और तुम मेरी हेल्प करोगे यहां पर वो एक कंटेनर में की आँखें भी दिखाता है जिसमेंसे जब वो करेंट पास करता है तो वो आँखें मूव होने लगती है इगोर इतना समार्ट होता है यहां पर वो विक्टर की एक गल्ती को ठीक करता है वो उसे बताता है कि तुम ने आंखों की नर्व को सही से अटैच नहीं किया बोडी पार्ट्स की मदद से एक जाएंट चिंपेंजी बिनाना चाहते हैं जो किसी मॉंस्टर से कम नहीं होगा यह साइंस को एक नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रही होते हैं काम करने के बाद विक्टर और इगोर एक पार्टी में जाते हैं जहां पर इगोर उसी और तुम्हारा सारा फोकस उस लड़की पर गया तो तुम काम पर फोकस नहीं कर पाऊगे फैर अब यह दोनों अपने घर पर वापस आ जाते हैं यहां पर पहली बार हम उस मॉंस्टर स्चिंपेंजी को देखते हैं जो मुक्तलिफ एलेक्टिक वायर्स में जक्रा होता है अब एलेक्रिसीटी गुजारने का टाइम है इस मरे हुए चिंपेंजी से एलेक्रिसीटी गुजारी जाती है ताके वो फिरसे जिनदा हो सके लेकिन उसकी कन्फ्यूजिन उसी वक्त दूर हो जाती है जब मरा हुआ चिंपेंजी मूफ करने लगता है यानि कि इनका करने लगता है लोगों को नुकसान पहुंचाने लगता है जिसको देखते हुए विक्टर अपनी ही बिनाई हुई क्रियेशन यानि उस चिंपेंजी को मार देते हैं विक्टर को उसकी युनिवर्सटी से निकाल दिया जाता है क्योंकि उसने अनकर्वेशनल मेथड्स को इस् क्रियेशर्स जिनको हम अपने मुताबिक क्रियेट कर सकें और वो हमारी मुख्लिफ कामों में हेल्प कर सकें उसके इलावा काफी पैसे भी ऑफर करता है यहां पर हम इगोर को देखते हैं वो नहीं चाहता कि वो इन लोगों के साथ काम करें लेकिन विक्टर इगोर को नज जाता है अगले ही दिन वही पॉलीस ऑफिसर विक्टर के घर आते हैं ताकि वो इस केस की जांच कर सकें उन्हें ये भी मालूम हो गया था कि युनिवर्सटी में चिंपेंजी को जिन्दा करने की कोशिश की गई थी लेकिन पॉलीस ऑफिसर के पास घर चेक करने का वारट नहीं होता तो विक्टर उनको घर चेक करने नहीं रहता और वो मायूस होकर वहां से चले जाते हैं यहां पर इगोर उस सरकस वाली लड़की से मिलता है जिसको वो प्यार करता है वो लड़की उसे समझाती है कि तुम विक्टर को मना करो कि ऐसे एक्सपेरिमेंट्स ना करे वरना वो फिर से कोई मॉस्टर बना डालेगा और यह दोनों बहुत साथ स्पेर्ड करते हैं वहां से वाफसी पर जब यह घर पर आ रहा होता है तो देखता है कि वहीं पॉलीस मैन और उसके साथ ही घर का दर्वाजा तोड रहे होते हैं एक और दूसरे दर्वाजे से इतनी ही देर में वो पॉलीस ओफिसर अंदर आ जाता है उनको गन दिखा कर रोकने की कोशिश करता है लेकिन वो नहीं रोकते और पॉलीस ओफिसर और विक्टर की आपस में लड़ाई होने लगती है आफी लड़ाई के बाद विक्टर उसको धका देता है जिसकी होजासे उसका हाथ बड़े से गेर के अंदर आ जाता है और उसका हाथ खट चाता है अब पुलीस ओफीसर का एक हाथ नहीं रहा दूसरी तरफ ये दोनों एक कैरिज में यानि घोड़े वाली बगी में बैठ कर अपने उसी दोस्त के पास चले जाते हैं जिसने इस प्रोजेक्ट को फ इगोर एक बार फिर से उसे कहता है कि तुम इन चक्रों में ना पड़ो लेकिन विक्टर उसकी नहीं सुनता और वो स्कॉटलेंड के लिए चला जाता है ताकि अपने एक्सपेरिमेंट पर काम कर सकें जैसे ही वो चला जाता है तो रिच इन्वेस्टर इगोर के पास आता ह और वो उसे बताता है कि जैसे ही एक्सपेरिमेंट कम्पलीट हो जाएगा तो मैं विक्टर को मार दूँगा और उसके बनाए गए आर्टिफिशल हुमन को मैं एक वैपन की तरह इस्तमाल करूँगा तो उस पर ना कोई कोई इसर कर पाएगी ना कोई उसे मार पाएगा और और वो मेरे हुकम पर चलेगा ये सब इसे बताता ही एकोर के हाथ पौंबांद कर उसे पानी में फिंकवा दिया जाता है लेकिन काफी मुश्किल से एकोर अपनी रसियों को खोलता है और अपनी जान बचाने के बाद वो उसी सरकस वाली लड़की के पास जाता है और उसे क थेला जा रहा है, तुम्हारी जान को खतरा है, लेकिन ये सब कुछ चानने के बावजूद भी विक्टर इस एक्सपरिमेंट को continue रखना चाता है, क्योंकि वो उसे एक secret बताता है, कि बहुत साल पहले एक तुफान आया था, जहां पर मेरा बड़ा भाई मारा गया था, और कह in the blaishtr बहुत सब्सक्र ऑलीस ओफिसर विक्टर को कहता है, इस सब तबाही के पीछे। तुम हो, तुम्हारी वुज़ा से ये सब कुछ हो रहा है, और इसी बाचीत के दर्मियान वो बनाया गया monster पूर्टर अपनी जगह से उठता है और मूव करने लगता है। विक्टर कहीं न कहीं खुश होता है कि शायद उसका बनाया गया है। एक्सपेरिमेंट कामयाब हो गया है। विक्टर उस मॉंस्टर से बात करने की कोशिश करता है। लेकिन वो कुछ भी नहीं बोलता है। और वो मॉंस्टर एक ही जगह पर खड़ा रहता है। पॉलीस ओफिसर काफी डरा होता है तो कि ये मॉंस्टर काफी खतरनाक लग रहा था। और वो अपनी गन निकाल कर उसकी तरफ शूट करता है। जिससे उस मॉंस्टर को काफी दर्द होता है। और वो उस पॉलीस मैन पर अटेक करता है और उसको मार देता है। उसके बाद ये मॉंस्टर विक्टर और इगोर से भी लड़ने लगता है। उनको भी नुकसान पहुंचाता है। लेकिन आखिरकार काफी लड़ाई के बाद ये दोनों मिलकर उस मॉंस्टर को वहीं पर मार देते हैं। एंट पर वि उसे मना करता रहा लेकिन उसने उसकी एंग भी नहीं सुनी और ये मुवी इसी सीन पर खतम हो जाती है Thank you so much